नमस्कार, दोपहर समाचार में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, योग लोगों को एकजुट करता है और ये नस्ल, रंग, लिंग, धर्म और राष्ट्रों से ऊपर है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लद्दाख की स्थिति पर प्रमुख रक्षा अध्यक्ष और तीनों सेना अध्यक्षों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। भारत ने कहा, वास्तविक नियंत्रण रेखा को लेकर चीन के अनुचित दावे स्वीकार्य नहीं। जम्मू कश्मीर में दो अलग अलग मुठभेड़ में चार आतंकवादी मारे गए। देश के विभिन्न हिस्सों में वलयाकार सूर्यग्रहण देखा जा रहा है और देश भर में कोविड 19 से स्वस्थ होने की दर पचपन दशमलव चार नौ प्रतिशत हुई। दोपहर समाचार के साथ मैं मुकेश कुमार और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी आनंद श्रीवास्तव। छठा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आज मनाया जा रहा है। इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संदेश के साथ हुई। टेलीविजन पर दिए गए संदेश में प्रधानमंत्री ने कहा कि योग लोगों को एकजुट करता है और वैश्विक भाईचारे का संदेश देता है। उन्होंने कहा कि योग एकता की शक्ति के रूप में उभरा है। ये किसी से भेदभाव नहीं करता तथा नस्ल, रंग, लिंग, धर्म और देश की विभिन्नता के तमाम अंतरों से ऊपर है।
Yoga enhance our quest for a healthier planet. It has emerged as a force for unity and deepens the bonds of humanity. It does not discriminate. It goes beyond race, colour, gender, faith and nation. Anybody can embrace yoga.
प्रधानमंत्री ने कहा कि योग धरती को स्वस्थ और सुरक्षित बनाने की दिशा में सशक्त प्रयास है। यह हमारा श्वसन तंत्र और रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना संकट के इस दौर में विश्व योग की शक्ति और क्षमता को बेहतर ढंग से समझ रहा है। कोरोना संक्रमित लोग योग का लाभ उठा रहे हैं।
कोरोना पैंडेमिक के कारण आज दुनिया योग की जरूरत को पहले से भी अधिक गंभीरता से महसूस कर रही है। अगर हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो तो हमें इस बीमारी को हराने में बहुत मदद मिलती है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि अनुलोम विलोम जैसे प्राणायाम से श्वसन तंत्र मजबूत होता है।
कोविड 19 वायरस खासतौर पर हमारे श्वसन तंत्र यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम पर अटैक करता है। हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रांग करने में जिससे सबसे ज्यादा मदद मिलती है वो है प्राणायाम। सामान्य तौर पर अनुलोम विलोम प्राणायाम ये एक प्रकार से पॉपुलर भी है, ये प्रभावी भी है। योग की ये सभी विधाएं हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम और इम्यून सिस्टम दोनों को मजबूत करने में बहुत मदद करती है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि इस वर्ष योग दिवस का विषय है घर पर योग, परिवार के साथ योग। उन्होंने कहा कि परिवार के सदस्यों के साथ योगाभ्यास करने से पूरे घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है। उन्होंने लोगों से योग को एक दैनिक गतिविधि के रूप में अपनाने की अपील की। श्री मोदी ने कहा कि योग न केवल शरीर को स्वस्थ करता है, बल्कि मानसिक आरोग्य और भावनात्मक संतुलन भी प्रदान करता है, जिससे चुनौतियों से निपटने की क्षमता बढ़ती है। प्रधानमंत्री ने कहा कि योग हमें आत्मविश्वास देता है और जीवन की चुनौतियों पर विजय पाने की शक्ति के साथ साथ मन की शांति भी प्रदान करता है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने छठे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर लोगों को बधाई दी है। ट्वीट संदेश में उन्होंने कहा कि योग विज्ञान विश्व के लिए भारत का सबसे बड़ा उपहार है। श्री कोविंद ने कहा कि विशेष रूप से कोविड 19 महामारी की स्थिति को ध्यान में रखते हुए तनाव और संघर्ष के बीच योग से शरीर को चुस्त दुरुस्त रखने और मस्तिष्क को शांत रखने में मदद मिलती है। राष्ट्रपति ने कहा कि ये वर्ष ये हर्ष का विषय है कि अधिक से अधिक लोग अपने जीवन में योग अपना रहे हैं। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने योग को व्यक्ति के शारीरिक और मानसिक आरोग्य के लिए महत्वपूर्ण बताया है। छठे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर श्री नायडू ने कहा कि इस वर्ष योग दिवस का विषय घर पर योग और परिवार के साथ योग कोविड 19 संकट के दौर में सुरक्षित दूरी बनाए रखने की जरूरत को दर्शाती है। उन्होंने कहा कि योग पांच हजार पुरानी पांच हजार वर्ष पुरानी परंपरा है। उपराष्ट्रपति ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को विश्व भर में मिल रहा भारी समर्थन प्रसन्नता का विषय है। भारत एक सकारात्मक उद्देश्य से पूरे विश्व को एकजुट करने में सफल रहा है। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि योग न केवल शरीर को स्वस्थ रखता है, बल्कि ये शरीर और मस्तिष्क तथा कार्य और विचारों के बीच संतुलन बनाए रखने का भी माध्यम है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर श्री शाह ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अथक प्रयासों से योग को वैश्विक मान्यता मिली है। उन्होंने कहा कि योग समूची मानवता के लिए भारतीय संस्कृति की अद्भुत भेंट है। श्री शाह ने लोगों से अपील की कि योग को अपने दिन प्रतिदिन के जीवन का हिस्सा बनाएं।
केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भी योग घर पर और परिवार के साथ करने की अपील की है।
आज भारत में चूंकि कोरोना का काल है, योगा घर में करो, फैमिली के साथ करो और इसी तरह सभी परिवार एक साथ आज योगा कर रहे हैं। योगा से शरीर मन बहुत अच्छा रहता है और इसलिए योगा का सबको प्रैक्टिस करनी चाहिए।
आयुष राज्य मंत्री श्रीपद यसो नाइक ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस व्यापक जन स्वास्थ्य आंदोलन बन गया है। उन्होंने कहा कि अब दुनिया का हर देश अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाता है और लोगों ने इस आयोजन को भारतीय संस्कृति और परंपरा के पर्व के रूप में अपना लिया है।
श्री नाइक ने कहा कि इस वर्ष योग दिवस स्वास्थ्य आपातकाल के बीच मनाया जा रहा है। इसलिए आयुष मंत्रालय पिछले तीन महीने से विभिन्न ऑनलाइन और हाइब्रिड ऑनलाइन पहल के जरिए घर में ही योगाभ्यास करने को प्रोत्साहन दे रहा है। श्री नाइक ने कहा कि मेरा जीवन मेरा योग वीडियो ब्लॉग प्रतियोगिता योगाभ्यास के बारे में व्यापक जागरूकता फैलाने के लिए ही आयोजित की गई। उसकी घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी।
आयुष मंत्रालय ने my life my yoga नाम से अंतर्राष्ट्रीय वीडियो ब्लॉग की प्रतियोगिता शुरू की है। भारत ही नहीं, पूरी दुनिया के लोग इस प्रतियोगिता में हिस्सा ले सकते हैं। इसमें हिस्सा लेने के लिए आपको अपना तीन मिनट का एक वीडियो बनाकर अपलोड करना होगा।
अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने आज छठे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर विभिन्न समुदायों के लोगों के साथ अपने आवास पर योगाभ्यास किया। इस अवसर पर श्री नकवी ने कहा कि योग सभी आयु वर्ग के लोगों को लाभ प्रदान करता है। उन्होंने कहा कि योग अब दुनिया के स्वास्थ्य का मुकुट बन गया है और लोग गर्व महसूस करते हैं कि भारत की हजारों साल पुरानी संस्कृति पूरी दुनिया के लिए स्वास्थ्य का माध्यम साबित हुई है। लद्दाख क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। कोविड 19 के प्रतिबंधों के कारण लोग अपने घरों में ही योगाभ्यास में भाग ले रहे हैं। हमारे संवाददाता ने बताया है कि लद्दाख के उपराज्यपाल राधाकृष्ण माथुर ने ताड़ासन और भुजंगासन का अभ्यास कर अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर क्षेत्र के लोगों की अगुवाई की।
लेह को इस वर्ष के लिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के आयोजन के स्थल के रूप में घोषणा की गई थी। अगर कोविड 19 महामारी नहीं होती तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ लेह लद्दाख अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाता। बहरहाल आयुष मंत्रालय के द्वारा योग दिवस के लिए जारी की गई एसओपी के अनुसार लद्दाख ने योग दिवस को घर पर योग, परिवार के साथ योग के थीम के साथ मनाया। कठोर मौसम में दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में भारतीय सेना और आईटीबीपी ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने की खबर मिल रही है। यूटी प्रशासन ने नेहरू युवा केंद्र और आयुष के सोवा रिग्पा राष्ट्रीय अनुसंधान संस्थान की मदद से ग्रामीणों और छात्रों को दूर दराज इलाकों में प्रशिक्षण दिया। सीमावर्ती गांवों के लोगों ने अपने घरों और छतों पर अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस में उत्साह से भाग लिया। आकाशवाणी समाचार के लिए लेह से रमेश चंद्रा।
जालंधर में आज सेना की वज्रकोर ने छठा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया। वज्रकोर के जवानों और अधिकारियों ने अपने सैन्य अड्डों पर शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य में सुधार के लिए उपयुक्त योगासन किए। वज्रकोर के सभी स्तर के अधिकारी और उनके परिवार भी योग दिवस कार्यक्रम में शामिल हुए तथा विभिन्न डिजिटल प्लेटफॉर्म का उपयोग करते हुए घर में ही योगाभ्यास किया। उन्होंने कोरोना से लड़ने के लिए रोग प्रतिरोधी शक्ति बढ़ाने के लिए योगाभ्यास करने की प्रतिज्ञा ली।
तमिलनाडु में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर आज बड़ी संख्या में लोगों ने योग अभ्यास किया। राजधानी चेन्नई और आसपास के इलाकों में कोविड 19 के कारण पूरी तरह लॉकडाउन लागू है, लेकिन योग गुरु प्रौद्योगिकी का उपयोग कर छात्रों को प्रशिक्षण दे रहे हैं। श्रीलंका में भारतीय दूतावास और अन्य संगठन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहे हैं। कोलंबो में भारतीय उच्चायोग ने श्रीलंकाई सेना के मुख्यालय में योग कार्यक्रम आयोजित किया। सेना प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल शवेंद्र सिल्वा और भारतीय उच्चायुक्त गोपाल बागले ने इसमें भाग लिया। जाफना में भारतीय वाणिज्य दूतावास में आयोजित कार्यक्रम में भी अनेक कर्मचारियों और छात्रों ने भाग लिया और योग के विभिन्न आसनों का प्रदर्शन किया। श्रीलंका के अन्य शहरों में भी योग दिवस के अवसर पर कार्यक्रम आयोजित किए गए। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटबया राजपक्षा के संदेश प्रसारित किए गए। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज लद्दाख की स्थिति पर प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत और तीनों सेनाध्यक्षों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। हमारे संवाददाता ने सूत्रों के हवाले से बताया है कि बैठक के बाद सशस्त्र सेनाओं को वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर चीन की सेना के आक्रामक रवैये से निपटने के लिए पूरी आजादी दी गई। बैठक में चीन के साथ सीमा पर चौकसी के लिए अलग अलग रणनीतिक तरीके अपनाने पर भी चर्चा हुई। सेना के शीर्ष अधिकारियों ने जल, थल और वायु सीमा पर चीनी गतिविधियों की कड़ी नजर रखने को कहा गया है। भारत ने कहा है कि वास्तविक नियंत्रण रेखा को लेकर चीन के अनुचित दावे उसे स्वीकार्य नहीं हैं। गलवान घाटी क्षेत्र के बारे में भारत की स्थिति ऐतिहासिक तौर पर स्पष्ट है। चीन के प्रवक्ता द्वारा गलवान घाटी क्षेत्र की घटनाओं के बारे में जारी किए गए बयान पर विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव ने कहा कि इस तरह के दावे खुद चीन के अतीत की स्थिति के अनुरूप नहीं हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय सैनिकों ने गलवान घाटी सहित भारत चीन सीमा क्षेत्रों में समूची वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी की पूरी जानकारी है। उन्होंने कहा कि हमारे सैनिकों ने एलएसी का हमेशा सम्मान किया है और भारत ने वास्तविक नियंत्रण रेखा पर कभी कोई उल्लंघन नहीं किया। अमरीका के विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने चीन की कड़ी निंदा करते हुए उसे गैर जिम्मेदार देश बताया है। उन्होंने कहा कि चीन ने भारत के साथ सीमा पर तनाव बढ़ाया है। डेनमार्क के कोपेनहेगन में लोकतंत्र के बारे में आयोजित ऑनलाइन सम्मेलन में श्री पोम्पियो ने कहा कि चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी ने विश्व के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश भारत के साथ सीमा पर तनाव बढ़ाया है। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में तीन आतंकवादी मारे गए हैं। ये मुठभेड़ आज श्रीनगर जिले के जादीबल क्षेत्र में आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच हुई। पुलिस सूत्रों ने बताया कि क्षेत्र में आतंकवादियों के छिपे होने के बारे में खुफिया जानकारी मिलने के बाद सुरक्षा बलों की संयुक्त टीम ने घेराबंदी और तलाशी अभियान शुरू किया। संयुक्त टीम जैसे ही संदिग्ध जगह पर पहुंची, वहां छिपे आतंकवादियों ने गोलीबारी शुरू कर दी। सुरक्षा बलों की जवाबी कार्रवाई में ये आतंकवादी मारे गए। अभी तक आतंकवादियों की पहचान नहीं हो पाई है।
एहतियात के तौर पर श्रीनगर जिले में इंटरनेट सेवा रोक दी गई है। उधर कुलगाम जिले में नेहामा के लिखड़ीपोरा में मुठभेड़ में एक आतंकवादी मारा गया। सुरक्षा बलों ने एक एके फोर्टी सेवन मैगजीन और एक पिस्तौल बरामद की है। जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक दिलबाग सिंह ने आकाशवाणी समाचार से विशेष बातचीत में बताया कि मारे गए आतंकवादियों में एक विदेशी आतंकवादी शामिल था।
जी, एक तो ऑपरेशन कल कुलगाम लकड़ीपुरा जगह है वहां पर किया गया था, जिसमें आज सुबह ऑपरेशन कंक्लूड करने पर पाया कि एक आतंकी मारा गया है, उसकी पहचान फॉरेन टेररिस्ट है जो जैश ए मोहम्मद के साथ जुड़ा हुआ है, उसकी हुई है। इसके अलावा श्रीनगर सिटी में डाउनटाउन में आज एक सुबह ही ऑपरेशन खास पुलिस की इतला पर शुरू किया गया था, वो ऑपरेशन खत्म होने पर आ गया है, उसमें भी तीन आतंकी अभी तक मारे गए हैं और अब इलाके का फाइनल सर्च इस वक्त चल रहा है।
ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताजा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं।
अपने साथ अपनों का ध्यान रखो, बड़े बुजुर्गों का तुम ध्यान रखो, दो बात करो, कुछ मदद करो, कोरोना के चलते याद रखो। घर की सफाई ना भूलना, हाथों को धोना मत भूलना। सुरक्षित दादा दादी नाना नानी अभियान, अपने साथ अपनों का ध्यान।
ये आकाशवाणी है।
आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि योग लोगों को एकजुट करता है और ये नस्ल, रंग, लिंग, धर्म और राष्ट्रों से ऊपर है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लद्दाख की स्थिति पर प्रमुख रक्षा अध्यक्ष और तीनों सेना अध्यक्षों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। भारत ने कहा, वास्तविक नियंत्रण रेखा को लेकर चीन के अनुचित दावे उसे स्वीकार्य नहीं। जम्मू कश्मीर में दो अलग अलग मुठभेड़ में चार आतंकवादी मारे गए। देश के विभिन्न हिस्सों में वलयाकार सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है और देश भर में कोविड 19 से स्वस्थ होने की दर पचपन दशमलव चार नौ प्रतिशत हुई।
देश भर में कोविड 19 रोगियों के स्वस्थ होने की दर पचपन दशमलव चार नौ प्रतिशत हो गई है। कोरोना वायरस से अब तक दो लाख सत्ताईस हजार सात सौ पचपन रोगी उपचार के बाद ठीक हुए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि ठीक हुए रोगियों की संख्या उपचार करवा रहे रोगियों की संख्या से लगभग अट्ठावन हजार अधिक है। पिछले 24 घंटे के दौरान करीब चौदह हजार कोविड 19 रोगी उपचार के बाद ठीक हुए हैं। मंत्रालय ने बताया है कि इस समय लगभग एक लाख उनहत्तर हजार मरीजों का इलाज चल रहा है। देश में कोरोना वायरस की जांच के काम में भी तेजी लाई गई है। पिछले 24 घंटे में एक लाख नब्बे हजार से अधिक नमूनों की जांच की गई। अब तक अड़सठ लाख से अधिक नमूनों की जांच की जा चुकी है। मंत्रालय ने बताया कि कोरोना की जांच के लिए सरकारी प्रयोगशालाओं की संख्या बढ़ाकर 722 कर दी गई है, जबकि दो उनसठ निजी प्रयोगशालाओं में भी कोरोना की जांच की जा रही है। राजस्थान में कोविड 19 के बारे में लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से राज्यव्यापी अभियान की आज शुरुआत की गई। ये अभियान 10 दिन तक चलेगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कल इसका विधिवत उद्घाटन करेंगे। अभियान के तहत वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से पंचायत प्रतिनिधियों सहित प्रदेश के एक लाख लोगों को जोड़ा जाएगा। हमारे संवाददाता ने बताया है कि राज्य सरकार ने कोरोना के इलाज और जांच की दरों को नियंत्रित करने का निर्णय लिया है।
स्वास्थ्य विभाग ने अधिसूचना जारी कर कोरोना जांच के लिए बाईस सौ रूपए की दर निर्धारित कर दी है। साथ ही कोरोना के इलाज के लिए अब अस्पताल मरीजों से सामान्य बेड का किराया दो हजार रूपए प्रतिदिन और वेंटिलेटर सहित आईसीयू बेड के लिए चार हजार रूपए प्रतिदिन से अधिक राशि नहीं वसूल सकेंगे। इस बीच प्रदेश में आज एक सौ चौवन लोगों में कोरोना की पुष्टि हुई है। इनमें से सबसे ज्यादा उनसठ मामले धौलपुर में मिले हैं। शेखावाटी के झुंझुनू में भी आज 22 मरीजों का पता चला है। आकाशवाणी समाचार के लिए जयपुर से जितेंद्र द्विवेदी।
मध्य प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोविड 19 के 24 नए रोगियों का पता चला है। इसके साथ ही कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर ग्यारह हजार पांच सौ बयासी हो गई है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि पिछले 24 घंटे में 11 लोगों की मृत्यु के साथ कोरोना वायरस से मरने वालों की संख्या चार सौ पंचानवे हो गई है।
मध्य प्रदेश में 8,748 लोग ठीक हो चुके हैं। कुल 33 जिलों में कोरोना वायरस संक्रमण का कोई नया मामला सामने नहीं आया है। भोपाल और इंदौर में पचपन पचपन नए मामले दर्ज किए गए हैं। राज्य में सबसे ज्यादा प्रभावित जिले इंदौर में कोरोना संक्रमितों की संख्या चार हजार दो सौ छियालीस हो गई है। वहीं राजधानी भोपाल में अब तक दो हजार चार सौ सैंतीस कोविड नाइन्टीन मरीज सामने आए हैं। इस बीच मध्य प्रदेश में राज्यसभा चुनाव के लिए अपना वोट डालने के बाद भाजपा के एक वरिष्ठ विधायक कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए गए हैं। इससे पहले कांग्रेस के एक विधायक भी संक्रमित पाए गए थे। मध्य प्रदेश के लिए खुशी की बात यह है कि कोरोना के सक्रिय मामलों के लिहाज से राज्य की स्थिति बहुत बेहतर है। मध्य प्रदेश की रिकवरी दर भी बढ़कर पचहत्तर दशमलव सात चार हो गई है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
महाराष्ट्र में कोविड 19 के उपचार के बाद ठीक होने वालों का प्रतिशत बढ़ रहा है, लेकिन मुंबई में महामारी का संक्रमण अपनी दिशा बदल रहा है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि प्रशासन इस बीमारी के फैलाव को रोकने के सभी प्रयास कर रहा है और उम्मीद है कि इन इलाकों में कोई त्वरित कार्य योजना लाई जाएगी।
मुंबई में कोविड 19 के मरीजों के ठीक होने की दर में एक तरफ सुधार जारी है और धारावी, दादर और माहिम जैसे हॉटस्पॉट्स में मरीजों की संख्या कम हो रही है। वहीं दूसरी ओर ये महामारी अब उत्तर मुंबई के मालाड, कांदिवली, बोरीवली और दहीसर जैसे उपनगरों में तेजी से फैल रही है। अनलॉक की गतिविधियां शुरू होने के बाद यहां पर मरीजों की संख्या बढ़ रही है और इन चार उपनगरों में साढ़े आठ हजार से भी ज्यादा पॉजिटिव केस पाए गए हैं। मुंबई के महापौर किशोरी पेडनेकर ने इस स्थिति पर चिंता जताई है और इन उपनगरों में विभागों के अनुसार धारावी की तरह कड़ा लॉकडाउन लगाने की जरूरत पर जोर दिया है। शैलेश पाटिल, आकाशवाणी समाचार, मुंबई।
मेघालय में पांच और लोग कोरोना वायरस के उपचार के बाद स्वस्थ हो गए हैं। एक ट्वीट में राज्य के मुख्यमंत्री कॉनरेड संगमा ने बताया कि इसके साथ ही मेघालय में अब केवल छह लोगों का ही कोरोना वायरस का उपचार चल रहा है। नागालैंड में आज 10 लोगों में संक्रमण की पुष्टि के बाद कोविड 19 मरीजों की संख्या बढ़कर 211 हो गई है। इनमें से तिहत्तर मरीजों का इलाज चल रहा है, जबकि 138 रोगी स्वस्थ हो चुके हैं। मिजोरम में पिछले 24 घंटे में एक व्यक्ति में संक्रमण की पुष्टि के बाद कोविड 19 मरीजों की संख्या 141 हो गई है। राज्य में नौ रोगी स्वस्थ हो चुके हैं, जबकि 132 मरीजों का इलाज चल रहा है। आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग विशेषज्ञों की सलाह श्रृंखला में कोविड 19 महामारी के बारे में जाने माने चिकित्सा विशेषज्ञों की राय प्रसारित करता है। नई दिल्ली के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स के पल्मोनरी मेडिसिन विभाग के प्रमुख डॉक्टर अनंत मोहन ने लोगों को सलाह दी है कि वे हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन या मलेरिया रोधी दवाएं डॉक्टर की सलाह के बिना न लें।
Please do not take medicines such as azithromycin, other antibiotics, antivirals or hydroxychloroquine or other antimalarials without a proper prescription by a doctor. Do not self-medicate.
AIIMS की ही वरिष्ठ नर्सिंग अधिकारी जिंसिता गुंजियाल ने कहा है कि कोविड 19 संक्रमण से बचने के लिए सुरक्षित दूरी बनाए रखना बहुत जरूरी है।
Social distancing is a non-pharmaceutical infection prevention and control intervention to break the chain of infection.
Akashvani का समाचार सेवा प्रभाग आज फोन इन कार्यक्रम में कोविड 19 पर विशेष परिचर्चा प्रसारित करेगा। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर में महामारी विज्ञान और संक्रामक रोग प्रभाग के प्रमुख वैज्ञानिक डॉक्टर रमन गंगाखेडकर चर्चा में भाग लेंगे। श्रोता स्टूडियो में सीधे फोन कर विशेषज्ञ से सवाल पूछ सकते हैं। नंबर है शून्य एक एक दो तीन तीन एक चार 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 चार। हमारा टोल फ्री नंबर है एक आठ शून्य शून्य एक एक पांच सात छह सात। हैशटैग आस्क एआईआर का इस्तेमाल कर Twitter handle at AIR news alert से भी सवाल पूछे जा सकते हैं। ये कार्यक्रम रात नौ बजकर तीस मिनट से एफएम गोल्ड और अतिरिक्त मीटरों पर सुना जा सकता है। ये कार्यक्रम हमारी website news on AIR dot com और हमारे YouTube channel news on AIR official पर भी उपलब्ध रहेगा। Mobile app news on AIR से भी अपडेट लिए जा सकते हैं। ये समाचार हमारी website news on AIR dot com और हमारे mobile app news on AIR slash Hindi पर भी उपलब्ध हैं।
अरे बबलू, लॉकडाउन खुलते ही टहलने निकल पड़े। महामारी अभी फैली हुई है।
सरपंच जी टहलने नहीं,
काम पे वापस जा रहे हैं।
तुझे डर नहीं लगता वायरस पकड़ लेगा?
पहले थोड़ा बहुत डर लगता था, फिर पता चला कि अगर मैंने पूरी सावधानी बरती तो ये बीमारी होने की संभावना कम है। सबसे महत्वपूर्ण है ये मास्क। काम पर मास्क हमेशा पहनूँगा, समय समय पर हाथ धोता रहूँगा और दूसरों से हर वक्त कम से कम दो गज की दूरी बनाए रखूँगा। खुद को, दूसरों को और अपने परिवार वालों को भी सुरक्षित रखूँगा।
अरे भाई मेरी जिम्मेदारी बनती है तुझे चेतावनी देना, सो दे दिया।
जब देश के मेडिकल और स्वच्छता कर्मचारी रोज कोरोना वायरस से लड़ने का काम कर रहे हैं तो हमारी भी तो जिम्मेदारी बनती है अपना काम करने की।
बबलू तुझे कुछ हो गया तो?
हजारों लोग इस बीमारी को हराकर ठीक हो चुके हैं और अगर किसी कारण मुझे ये बीमारी हो भी जाए तो सरकार ने अस्पताल में हमारे इलाज के लिए पर्याप्त व्यवस्था कर रखी है। ये घबराने का वक्त नहीं, एक दूसरे का हौसला बढ़ाने का वक्त है। कोरोना वायरस से हमें लड़ाई जारी रखनी पड़ेगी और उससे डर कर नहीं, पूरी सावधानी के साथ डट कर चलिए। रुकी जिंदगी को आगे बढ़ाएँ, देश को आत्मनिर्भर बनाएँ। जय हिंद।
दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है। देश भर में आज कई लोगों ने दुर्लभ खगोलीय घटना सूर्य ग्रहण का नजारा देखा। अंगूठी के आकार का सूर्य ग्रहण ऐसा नजर आता है जैसे अंगूठी में आग दहक रही हो। ये देश के विभिन्न भागों में देखा जा रहा है। सूर्य ग्रहण ऐसे समय हो रहा है जब उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
यह दुर्लभ खगोलीय घटना तब होती है जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आता है। कुछ समय के लिए चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह ढक लेता है। सभी सूर्य ग्रहणों में सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी पूरी तरह संरेखित नहीं होते हैं। ऐसे में केवल आंशिक ग्रहण देखने को मिलता है। जब तीनों खगोलीय पिंड एक सीधी रेखा में होते हैं तब लोग पूर्ण सूर्य ग्रहण का अवलोकन करते हैं। आज राजस्थान, हरियाणा, उत्तराखंड में वलयाकार सूर्य ग्रहण देखने को मिल रहा है। देश के अन्य हिस्सों में लोग आंशिक ग्रहण देख पा रहे हैं। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने लोगों से आग्रह किया है कि वे धूप के चश्मे, एक्सपोज्ड एक्सरे सीट या शीशे पर लैम्प ब्लैक रखकर सूर्य ग्रहण न देखें, क्योंकि ऐसा करना सुरक्षित नहीं है। पानी की सतह पर सूर्य की छवि देखना भी सुरक्षित नहीं है। मंत्रालय के अनुसार तेरह या चौदह के वेल्डर ग्लास से सूर्य ग्रहण को सीधे देखा जा सकता है। अनुपम मिश्र, आकाशवाणी समाचार, दिल्ली।
पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में भी आज अनेक स्थानों पर लोगों ने सूर्य ग्रहण देखा। कुरुक्षेत्र में कोविड 19 के कारण धारा 144 लागू होने से इस बार सूर्य ग्रहण मेला आयोजित नहीं किया गया। हरियाणा और अन्य राज्यों के श्रद्धालु ब्रह्म सरोवर पर स्नान नहीं कर सके, जबकि संत महात्मा भी सुरक्षित दूरी का पालन करते हुए सीमित संख्या में ही नजर आए और पवित्र सरोवर में स्नान तथा पूजा अर्चना की। हरियाणा में अंगूठी के आकार का सूर्य ग्रहण सिरसा, यमुनानगर और कुरुक्षेत्र में देखा गया। उत्तर प्रदेश में आज लोग सूर्य ग्रहण देख रहे हैं। खगोलीय घटनाओं में रुचि रखने वालों के लिए ये एक विलक्षण घटना है। सूर्य ग्रहण के दौरान अनेक लोगों ने अपनी रोजमर्रा की गतिविधियों को नए सिरे से व्यवस्थित किया है। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
IIT Kanpur M N N IT Prayagraj और बीएचयू वाराणसी सहित प्रदेश में कई संस्थाओं में रिंग ऑफ फायर की घटना का अध्ययन करने के लिए व्यवस्थाएं की गई थी। वैज्ञानिकों की लोगों को इस खगोलीय घटना को नंगी आंखों से नहीं देखने की सलाह के चलते अधिकांश लोग अधिकांश समय अपने टीवी सेटों पर चिपके रहे। कुछ लोगों को चंद्रमा की छाया के दृश्यों को अच्छी तरह और सुरक्षित ढंग से देखने के लिए दूरबीन, सनग्लास और एक्सरे फिल्म का प्रयोग करते देखा गया। हालांकि कई स्थानों पर आसमान में बादल छाए होने के कारण लोगों को इस अवसर से वंचित और निराश होना पड़ा। एम एस यादव, आकाशवाणी समाचार, लखनऊ।
गुजरात में भी लोगों ने आंशिक सूर्यग्रहण देखा, जहां सूर्य का 70 प्रतिशत हिस्सा ढका हुआ था। हमारे संवाददाता ने बताया कि सूर्य ग्रहण सवेरे दस बजकर तीन मिनट पर शुरू हुआ और लगभग साढ़े तीन घंटे रहने के बाद दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट पर पूरा हुआ।
गुजकोस्ट ने छात्रों के लिए इस ग्रहण को देखने और अध्ययन के लिए विशेष व्यवस्था की थी। खगोल विज्ञान पर काम करने वाले कई संगठन और व्यक्तियों ने भी इस आंशिक सूर्य ग्रहण को देखने के लिए जीवंत और ऑनलाइन कार्यक्रम आयोजित किए। कच्छ के स्टार गेजिंग इंडिया के संस्थापक नरेंद्र गौर ने आकाशवाणी को बताया कि लोगों ने पूरे वैज्ञानिक दृष्टिकोण के साथ इस सूर्य ग्रहण को देखा। स्टार गेजिंग इंडिया द्वारा लोगों में वैज्ञानिक जागरूकता पैदा करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से वेबिनार का भी आयोजन किया गया। अमेजिंग स्पेस के तन्मय व्यास ने खगोल प्रेमियों के लिए फेसबुक और इंस्टाग्राम पर लाइव व्याख्यान आयोजित किए। योगेश पंड्या, आकाशवाणी समाचार, अहमदाबाद।
बेंगलुरु में आज सुबह दस बजकर बारह मिनट से दोपहर एक बजकर इकतीस मिनट तक सूर्य ग्रहण देखा गया। इस दौरान 40 प्रतिशत दृश्यता रही। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
चंद्र ग्रह की छाया सूरज को 40 प्रतिशत ओझल करने का नजारा बादलों के बीच से दिखाई दिया। बेंगलुरु में काफी लोग अपने छतों से विशेष चश्मा और टेलीस्कोप की मदद से सूर्य ग्रहण के अद्भुत क्षण का नजारा किया। संक्रमण की वजह से बेंगलुरु के जवाहरलाल नेहरू प्लानिटोरियम में लोगों के आने पर पाबंदी लगाई गई थी, मगर सूर्य ग्रहण की नई तस्वीर को उनके वेबसाइट तारालया डॉट ओ आर जी में दिखाया गया। कर्नाटक ज्ञान विज्ञान समिति ने भी ग्रहण को देखने का इंतजाम किया था, मगर उत्तर भारत में जो रिंग ऑफ फायर दिखाई दिया उसका दृश्य यहाँ बेंगलुरु में नहीं दिखाई दिया। सुधीन्द्र, आकाशवाणी समाचार, बेंगलुरु।
और अब देश भर में आज के मौसम के साथ नईम अख्तर।
राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बादल छाए रहेंगे और हल्की वर्षा हो सकती है। न्यूनतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, अधिकतम तापमान 37 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। मुंबई में सामान्य रूप से बादल छाए रहेंगे, हल्की बारिश होने का अनुमान है। चेन्नई में सामान्य रूप से बादल छाए रहेंगे। कोलकाता में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे और एक या दो बार गरज के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। गुवाहाटी में आमतौर पर बादल छाए रहेंगे और एक या दो स्थानों पर वर्षा होने या गरज के साथ छींटे पड़ने की संभावना है।
केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के जम्मू में न्यूनतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। अधिकतम तापमान 42 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। श्रीनगर में आसमान साफ रहेगा, लेकिन दोपहर या शाम को आंशिक रूप से बादल छाए रह सकते हैं। यहां का न्यूनतम तापमान 14 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया और इसके अधिकतम 31 डिग्री सेल्सियस तक जाने की संभावना है। गिलगित में तापमान 13 से 34 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है। मुजफ्फराबाद में आंशिक रूप से बादल छाए रहने की संभावना है। यहां का न्यूनतम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि अधिकतम सैंतीस डिग्री रहेगा।
आज विश्व संगीत दिवस है। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने इस अवसर पर लोगों को शुभकामनाएँ दी हैं। श्री जावड़ेकर ने एक ट्वीट में कहा कि जीवन में संगीत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, योग लोगों को एकजुट करता है और ये नस्ल, रंग, लिंग, धर्म और राष्ट्रों से ऊपर है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लद्दाख की स्थिति पर प्रमुख रक्षा अध्यक्ष और तीनों सेनाध्यक्षों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। भारत ने कहा, वास्तविक नियंत्रण रेखा को लेकर चीन के अनुचित दावे उसे स्वीकार्य नहीं। जम्मू कश्मीर में दो अलग अलग मुठभेड़ में चार आतंकवादी मारे गए। देश के विभिन्न हिस्सों में वलयाकार सूर्यग्रहण देखा जा रहा है और देश भर में कोविड 19 से स्वस्थ होने वालों की दर पचपन दशमलव चार नौ प्रतिशत हुई। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।